लातेहार बर्वाडिय राष्ट्रिय खाध्य सुरक्षा कानून के प्रभावी प्रियानवयन नहीं होने से लगातार उप्भोपता परिशान रह रहे हैं पलामू प्रमंदल के लातेहार जिला अंतरगत बर्वाडिय प्रखंड क्षेत्र में कुछ इसी तरह की स्थिती बनने पर लोगों का धेरे जवाब दे दिया पांच माह से बकाय अनाज की मान को लेकर पचास से साथ उप्भोपता सड़क पर उतर आए इसमें महिलाओं की संख्या अधिक थी डालतंगंज बेतला मुख्य पत को केचकी नाका के पास जाम रखा गया करीब देर घंटे तक सड़क जाम रहने के बाद बर्वाडी के बीडियो दिनेश कुमार और थाना प्रभारी ने हस्तक्षिक कर जाम समाप्त कराया केचकी निवासी उप्भुकताओं का आरोप है कि उन्हें पिछले पांच माह से जन्वित्रन प्रणाली के दुकानदार जमुना सिंख खाध्यान नहीं दे रहा है जब भी राशन की मान की जाती है, पीडियस डीलर मनमानी पर उतर जाता है प्रखंट स्तर पर कई बार इसकी शिकायत की गई, लेकिन किसी तरह की कोई कारवाई नहीं हुई सड़क जाम ही एक मात चारा रह गया था केचकी के कई गावों में जनजातिय परिवार के लोग रहते हैं पीडियस दुकान से मिलने वाले अनाज से ही उनका पेट भरता है ऐसे में पिछले पांच माह से राशन नहीं मिलने से कई जनजातिय परिवार भूखमरी की स्थिती में पहुँच गए हैं उप भूखताओं को समझाते हुए बीडियो दिनेश कुमार और थाना प्रभारी दिनेश कुमार ने बताया कि चुनाव के कारण धारा 144 लागू है सड़क जाम रखकर प्रदर्शन करने पर उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की जा सकती है ऐसे में समवैधानिक तरीके से ग्रामीन अपनी बात रखे उसका निदान किया जाएगा अधिकारियों द्वारा समझाने बुझाने पर देर घंटे बाद जाम समाप्त हुआ जाम पूर बाहन 11 बजे से दोपहर 12.30 बजे तक रहा लातेहार से रवी कुमार गुपता की रिपोर्ट जाएगे जाएगे हैं? खर्चें परकारा और प्रचान गूटेसे प्रॉच कि अपेशने प्रॉटी प्राइब बेल इकन और यडिट्री आप्तुरीर, छ्रॉट के प्रॉटी के अट्रेश के अटीट कि आफटे me